हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बात करने वाल हैं टमेटो केचप मैनिफेक्चरिंग के बारे में जी हाँ दोस्तो, वही टमेटो सॉस जिसे आप बड़े चाव से, बर्गर, समोसे या किसी अन्य फास्ट पूड के साथ खाते हैं तो चलिए बिना टाइम बेस्ट किये सीधा चलते हैं मेनिफेक्चरिंग प्लांट की और और देखते हैं कि आखिर कैसे बनती है हम सब की पसंदिदा टमेटो केचप दोस्तो टमेटो केचप बनाने के लिए सबसे पहरे जरुत पड़ती है ताजे-ताजे टमाटोरों की जिसके लिए जाना पड़ता है टमाटोरों की इन खेतों पर जहांपर इन फ्रेश टमाटोरों को हर्वेस्ट किया जाता है जिसके लिए ये फुली आटोमेटेड मसीने हर एक पोधे से ताजे लाल टमाटोरों को तोड़कर इन कंटेनर्स में भरती चली जाती है जिनें बाद में इन बड़ी-बड़ी ट्रोकों में लाद कर फैक्टरी की और रवाना कर दिया जाता है इसके बाद फैक्टरी में पहुचकर ये टमाटर सीधे चले जाते हैं डिलोडिंग एरिया की और जहां पर इन्हें डिलोड करके ताजे पानी से अच्छे से धुलाई करी जाती है इसके बाद जब ये टमाटर अच्छे से साफ हो जाती है तो इन्हें कनवेयर बेल्ट के जरिये इस अधबूत मसीन से होकर गुजारा जाता है दोस्तों आपको बता दे कि ऐसा करना बहदी जरूरी होता है ताकि अच्छे क्वालिटी के टमाटो केचब तयार किया जा सके वेल अब दोस्तों सुरू होता है टमाटो केचब बनाने की असली प्रोसेस जहां इन सारे टमाटोरों को इस heat pressurizing machine में डाल कर उबाला जाता है ये machine टमाटोरों को गर्मी से लगबग गला ही देती है इसके बाद एक दूसरी machine इन टमाटोरों को कुचल कर इनकी चटनी बना देती है मगर ये process यहीं खत नहीं होता इसे और अधिक smooth बनाने के लिए इस grinding machine में डाल कर smooth पीसा जाता है अब आगे चल कर इन्हें concentrate करने के लिए एक boiler में heat किया जाता है जहां heating के चलते इससे almost 80% पानी हवा में भाब बनकर उड़ जाते है और बाकी 20% बचता है हमारा pure tomato ketchup जिसमें की भेतिरिन रंगत और लंबे समय तक ताजा रखने के लिए तमाम तरह के preservatives और coloring agents को भी add किया जाता है साथ ही इन्हें चटपटा स्वाद देने के लिए इनमें कुछ brand chili extract, paprika, salt powder, नमक और यहां तक की चीनी तक का इस्तमाल किया जाता है जिसके बाद last में इन सब को paste के साथ मिला कर अच्छी तरह blend कर दिया जाता है जिसके बाद जबर्जस्त और स्वादिस्ट tomato ketchup बन कर तेयार हो जाता है और finally इन्हें इन bottles में pack करके market के और रवाना कर दिया जाता है तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी